अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema. I welcome back with another video of Capital Smart City. आज के इस वीडियो में capital smart city motorway interchange से लेके अगर आपने किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट तक एक्सेस लेनी हो जो capital smart city की तरफ से ऑलरेडी बैलेटेड किए जा चुके हैं या जहाँ पे बैलेटिंग हो चुकी है, मैप पे आप देख सकते हैं, तो उन डिस्ट्रिक्ट तक जाने के लिए कौन सा रास्ता इस्तेमाल कर सकते हैं आप। सबसे पहले जो डिस्ट्रिक्ट लॉन्च हो चुके हैं या बैलेट हो चुके हैं, overseas east, overseas prime, executive district and overseas central district, ये चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिन तक एक्सेस के लिए ये वाला रोड आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आप capital smart city interchange motorway M two पे एंटर होते हैं, याद रहे कि एम टू पे इंटरचेंज आम रेगुलर इंडिविजुअल्स के लिए नहीं है। अगर आप capital smart city के मेंबर हैं तो अपने प्लॉट की कॉपी लेके आप हेड ऑफिस में जाके अपने प्लॉट अगेंस्ट आप टेम्प्रेरी एक्सेस पास ले सकते हैं और उस एक्सेस पास से आप मोटरवे से एंटर हो सकते हैं। मोटरवे से एंटर होने के बाद शुरू में आपको तकरीबन हंड्रेड से टू हंड्रेड मीटर्स का पैच मिलेगा, वहाँ पे प्रॉपर आपको ब्लैक टॉप हुआ हुआ नजर आएगा और उससे आगे अभी प्रॉपरली ना ब्लैक टॉप हुआ है ना कारपेटिंग हुई है, वो मैं वीडियो में आगे जाकर एक्सप्लेन करता हूँ क्यों नहीं किया गया वो काम। लेकिन आपको चार सौ फीट का जो एक्सेस रोड, एंट्रेंस रोड है, उस पर डायरेक्ट एक्सेस मिल जाती है। अब उससे एंटर होने के बाद आप जब मूव करते हैं आगे तो आपको शुरू में ओवरसीज सेंट्रल का एक सबसे पहला ब्लॉक आता है जिसका नाम है डॉक्टर्स इनक्लेव, और चार सौ फीट रोड उस डॉक्टर इनक्लेव के बिल्कुल साथ एडजस्टेंटली वाक़ है। यानी कि capital smart city का जब मास्टर प्लान रिवाइज किया गया था, प्रीवियसली मास्टर प्लान में जो इंटरचेंज था वो ओवरसीज ईस्ट ब्लॉक एफ के साथ था, लेकिन न्यू मास्टर प्लान में ये रोड है जो इंटरचेंज का एक्सेस रोड है, ये ओवरसीज सेंट्रल डॉक्टर इनक्लेव के साथ से आप रोड अंदर लेके अंदर जाते हैं। चार सौ फीट की मेन एक्सेस रोड है जिसके राइट और लेफ्ट साइड पे दोनों साइड पे कमर्शियल वाक़ होंगे। इंटरचेंज की ग्राउंड ब्रेकिंग, जो टेम्प्रेरी एक्सेस है उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग के बाद इस रोड को, जो भी आप एक्सेस रोड देख रहे हैं, इस रोड को विद इन टू वीक्स जो इसको कॉम्पैक्शन का डिज़ाइन है और लेआउट प्लान है इसका, वो टू वीक्स के अंदर अंदर मुकम्मल किया गया था। और टू वीक्स के अंदर मुकम्मल होने के साथ साथ अगर आप साइट पर चाहें, इवन दो हमारा साइट पर जो इसका ओवरसीज़ प्राइम वन का मेन गेट की एंट्रेंस थी, उस दिन ये रोड मुकम्मल तैयार हो चुका था, तो ये उसी दिन की आप रिकॉर्डेड फुटेज देख रहे हैं। अब इस रोड से एंट्रेंस लेने के लिए आपको कोई ऐसा कोई डिफिकल्टी पेश नहीं आती। इस पार्ट तक आपको थोड़ा सा पार्ट कच्चा मिलता है, उसके बाद आपको proper end to end properly carpet road मिलती है जिसकी विड्थ है फिफ्टी फीट। अब जिस रोड को आप देख रहे हैं ये डॉक्टर इनक्लेव में जो प्लॉट्स सोसाइटी की तरफ से रिजर्व्ड हैं, कनाल के प्लॉट जो आउटर स्ट्रिप पे आते हैं, जिसके राइट साइड पे लेक है, मैं आगे जाकर मैप एक्सप्लेन कर दूँ आपको, और जिसके लेफ्ट साइड पे सारी कटिंग है प्लॉट्स की वन कनाल के, ये वन कनाल की स्ट्रिप है जहाँ पे मैं अभी गुजर रहा हूँ, और यही स्ट्रिप आगे जाकर कनेक्ट करती है कि चार सौ फीट रोड पर। और चार सौ फीट रोड पर पहले जो था, अगर एक बीच में मंदवाल गांव था, मंदवाल गांव के जो कच्चा रास्ता था वहाँ का, या छोटा सा रास्ता था वहाँ पे, हार्डली को पंद्रह बीस फीट वाइड सड़क थी वहाँ पे, उस रास्ते के ऑपोजिट साइड पे भी चार सौ फीट रोड की कंस्ट्रक्शन काफ़ी ज़्यादा हद तक मुकम्मल की जा चुकी है। इनफैक्ट कि अभी आप साइट पे मैं रेगुलरली ट्राई करूँगा, हर वीक या हर दो हफ्ते बाद मैं आपको मोस्ट अपडेटेड फुटेजेस साइट की मेंबर्स के साथ शेयर किया करूँ, तो अभी हर एक फुटेज में आपको कुछ ना कुछ डिफरेंस नजर आएगा, क्योंकि capital smart city का जो सबसे डिफिकल्ट काम था, किसी भी डेवलपर के लिए सबसे डिफिकल्ट काम हो सकता है वो ये हो सकता है कि आप पाकिस्तान के सबसे बड़े फ्लैगशिप रोड पर अपना इंटरचेंज लें, और कैपिटल स्मार्ट ने अल्हम्दुलिल्लाह within time frame three years ये करके दिखाया है। ना सिर्फ इंटरचेंज लेके दिखाया है, अप्रूवल लेके दिखाया है, बल्कि उस Interchange से टेम्प्रेरी एक्सेस लेके भी दिखाई है। यानी प्रीवियसली मुझे स्मार्ट सिटी की साइट पर जाने के लिए तकरीबन 82 किलोमीटर का डिस्टेंस लगता था और टाइम आप लगा लें अंदाज़ा, क्योंकि बीच में बाईस तेईस किलोमीटर जो चक्री रोड के थे वो तकरीबन आपका पौना घंटा या घंटा का टाइम लेते थे आपको साइट पहुँचाने के लिए। अब आप जीरो पॉइंट से एग्जैक्ट बीस से पच्चीस मिनट के सफ़र पर आप ईजिली यहाँ पर एक्सेस लेके साइट पर पहुँच सकते हैं। हो सकता है कि मैं साइट मोटरवे पर गाड़ी तेज़ चलाता हूँ, ये मैंने लास्ट वीडियो में एक्सप्लेन की थी बात कि आप अगर पर मिनट डिस्टेंस काउंट करें आपका 36 किलोमीटर का डिस्टेंस है, अगर आप 60 की स्पीड पे जाएं तो आपका 36 मिनट बनता है, आप 120 की स्पीड पे जाएं 18 मिनट का डिस्टेंस बनता है। दो तीन मिनट आप बीच में टोल टैक्स और इस तरह की चीज़ पर लगा लें, अगर आपका एम टैग लगा हुआ है तो आपके लिए वो भी टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि आप ईजिली एक्सेस लेके मोटरवे पे आप इस साइट तक आ सकते हैं। तो ये ओवरऑल साइट के हवाले से मैंने आपको डिटेल्स एक्सप्लेन करनी थी वो ये थी कि आप साइट पर जिन मेंबर्स के पास भी प्लॉट है वो साइट पर एक ना एक दफ़ा लाजमी विजिट करें ताकि आपको अपनी इन्वेस्टमेंट पर कॉन्फिडेंस मिले। और अभी लोग ये सवाल अक्सर मुझे कॉल करते हैं या मेंबर्स जब वीडियो देखते हैं सवाल करते हैं कि हमें capital smart city में प्लॉट रखना चाहिए या बेचना चाहिए। यकीन माने कि जिन लोगों ने प्लॉट अर्ली डेज में इन्वेस्टमेंट की थी सिर्फ Executive Block की मेंबर्स के अलावा, उनके लिए भी खुशखबरी है। वो आगे वाले मैं इंशाल्लाह Executive Block सी की वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं तमाम चीज़ें एक्सप्लेन कर दूंगा कि Executive Block के मेंबर्स के लिए क्या खुशखबरी है। लेकिन फिर भी in any case capital smart city की इंतजामिया की तरफ से तमाम मेंबर्स को ये खुशखबरी दी जा चुकी है कि आप मोटरवे से एंट्रेंस लेके डायरेक्टली अपने प्लॉट्स पर जा सकते हैं। अब इसका फ़ायदा क्या होगा कि अभी आने वाले दिनों में दो हज़ार तेईस के स्टार्ट में ही जब यहाँ पे प्रॉपरली मेंबर्स की तरफ से पोजेशन अप्लाई होना शुरू हो गया। अच्छा, एक और बात की थी मेंबर्स ने कि अगर हम पोजेशन अप्लाई करते हैं टाइम कितना लगता है। अगर आप आज की डेट में सोसाइटी में पोजेशन अप्लाई करती हैं तो you need at least ninety to ninety five days rupee ninety five days कि आप उसको प्रॉपरली पोजेशन को एप्लीकेबल कर सकें, जिसमें आपका मैप अप्रूव हो क्या ना, मैप के बाद स्ट्रक्चर ड्राइंग अप्रूव हो क्या ना, स्ट्रक्चर ड्राइंग के बाद आपका सॉइल टेस्ट की रिपोर्ट उसका अप्रूव हो क्या ना, और तमाम बातें इस तरह की हैं वो इसमें शामिल हैं। तो ये टाइम फ्रेम आपको मिनिमम रिक्वायर्ड होता है, एटलीस्ट कम से कम नब्बे से पचानवे दिन का टाइम रिक्वायर्ड है आप अपने प्लॉट का पोजेशन अप्लाई करते हैं। तो दो हज़ार तेईस के स्टार्ट में आप देखेंगे कि आपको साइट में बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन नजर आएगी। इवन दो Makaan Solutions की तरफ से साइट पे तकरीबन आठ विलास की कंस्ट्रक्शन जो है उसका आगाज़ इंशाल्लाह ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के पहले क्वार्टर में कर दिया जाएगा। और बहुत ज़्यादा मेंबर्स की हमने पोजेशन अप्लाई किया है, बहुत सारे मेंबर्स का, और जो लोग अभी मजीद अपने प्लॉट्स पे कंस्ट्रक्शन करवाना चाहें वो दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं ताकि उनके प्लॉट्स को, उन पर कंस्ट्रक्शन को एज सुन एज पॉसिबल बेहतरीन से बेहतरीन ए प्लस मटीरियल के साथ उनको एग्जीक्यूट किया जा सके। इसके हवाले से आप हम अपनी सर्विसेज जो हैं वो प्रेजेंट करते हैं कि हम कंस्ट्रक्शन के हवाले से तमाम मेंबर जो साइट पर कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हो वो दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। इस वक्त मैं चार सौ फीट रोड से एक्सेस लेके जो गोल्फ कोर्स या राइट साइड पे जो आपको एक्सेस रोड वन आप नजर आ रहा है, लेफ्ट साइड पे गोल्फ कोर्स है और मेरे एग्जैक्ट राइट साइड पे इस टाइम लेक व्यू कमर्शियल जिसको सोसाइटी की तरफ से सवा तीन करोड़ के प्लॉट पे लॉन्च किया गया था, कमर्शियल प्लॉट पे, उस एरिया की लोकेशन बनती है। यहाँ पे इस वक्त जो है इवन दो सोसाइटी की तरफ से Executive Block का पोजेशन के तो लेट है अभी, लेकिन उसके साथ जो लेक व्यू डिस्ट्रिक्ट है उसका पोजेशन सोसाइटी की तरफ से ऑलरेडी ऑफर किया जा चुका है। जिन मेंबर्स ने यहाँ पे थ्री पॉइंट टू फाइव करोड़ का आठ मरला और वन पॉइंट नाइन फाइव करोड़ का आपने चार मरला प्लॉट बाय किया था, तो आप अपने प्लॉट पे सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट आपकी अमाउंट पेड है, फिफ्टी परसेंट पूरे करके आप अपने प्लॉट पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये थी उन मेंबर्स के लिए गुड न्यूज़ जिन्होंने capital smart city में अपने प्रोजेक्ट्स पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करनी है। So viewers, this was it from today. अगर आप capital smart city या Lahore Smart City में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।